दोस्तों, प्रॉफिट अगर आपको बनाना हो ना तो Price Action को जरूर याद रखना। Price Action दिमाग में रहेगा, दिल में रहेगा तो डेफिनेटली आपके चार्ट पर भी रहेगा, और अगर चार्ट पर आपको Price Action समझना आ गया तो प्रॉफिट बनाने से कोई रोक नहीं सकता। मैं बात कर रहा हूं आज Price Action के अगले पार्ट की, जिसमें आज हम यहां पर क्या जानने वाले हैं, क्या सीखने वाले हैं, आपको खुद यहां पर समझ में आएगा अगर वीडियो आप पूरा देखते हो तो। मैं बात कर रहा हूं एक अगली कैंडल की। ये कैंडल बहुत ईजी टू अंडरस्टैंड है। आप इस कैंडल को बहुत अच्छे तरीके से और एक बढ़िया टाइम फ्रेम के हिसाब से इसको आइडेंटिफाई कर सकते हो। इस कैंडल का नाम है इनगल्फिंग कैंडल। बहुत ईजी कैंडल है। नाम थोड़ा सा इसका ऐसा है कि यहाँ प्रोनाउंस करने में आपको दिक्कत आ सकती है, लेकिन ये बहुत अच्छी कैंडल है। ये कैंडल एक तरीके से हमेशा प्रॉफिट बनाने वालों के लिए बनाई गई है। अगर आप इनगल्फिंग कैंडल को आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो आप बड़े अच्छे तरीके से मार्केट में प्रॉफिट को बना लेंगे। इनगल्फिंग कैंडल जो है ये दो तरीके की कैंडल होती है। आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा साफ-साफ कि ये कैंडल ऐसी कैंडल नहीं है जैसे आपने देखा यहाँ पे डोजी जो हमने जब भी हमने आइडेंटिफाई करी थी पिछली बार डोजी को, तो डोजी का एक अलग साइज था, ठीक है। आपने देखा होगा यहाँ पे hammer, inverted hammer, hanging man, उसका एक अलग साइज था, ठीक है। ये सब कुछ अलग है। ये जो कैंडल है ये बेसिकली एक स्पेशल इनगल्फिंग कैंडल है जो बुलिश और बियरिश दोनों ही तरीके की मार्केट में यूज की जाती है। आप यहाँ पे देखो इस कैंडल की शेप और इस कैंडल की शेप में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। मतलब ऐसा नहीं है, अगर आपको मैं एक एग्जांपल के तौर पे बताऊं, पिछली वाली आपने जब देखी होगी यहाँ पे ड्रैगन फ्लाई में, तो ये जो ड्रैगन फ्लाई कैंडल थी और ये आपकी एक ग्रेवस्टोन कैंडल थी, ये जस्ट इसके अपोजिट है, आप देख सकते हो, ठीक है। इन्वर्टेड हैमर में आपने सेम सिनेरियो देखा होगा, ये जस्ट इसके अपोजिट है, ठीक है। ये इस तरीके की है तो इसको अगर आप उल्टा कर दोगे और कलर चेंज कर दोगे तो ये हैंगिंग मैन बन जाता है। सेम हैमर में भी आपने सेम चीज़ देखी होगी, ठीक है, यहाँ पर भी आपने सेम सिनेरियो देखा होगा। लेकिन अभी हम जिस सिनेरियो की बात कर रहे हैं, इनगल्फिंग कैंडल की जो बात कर रहे हैं, ये बेसिकली बहुत स्ट्रॉन्ग, बहुत पावरफुल और बहुत एक्यूरेट रिजल्ट देने वाली कैंडल कहलाती है। यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट होता है वो ये होता है कि आप या तो दोनों तरीके की कैंडल्स को सही से समझो, जैसे आपका कोई ऑफिस है, आपका कोई घर है, आप मोबाइल में ट्रेडिंग करते हो, लैपटॉप में करते हो, तो एक इसका फोटो रखो अपने पास, क्योंकि ये थोड़ा सा आइडेंटिफाई करने में दिक्कत आपको लगेगी। क्योंकि जब मैं अगली कैंडल पे बात करूंगा, जब हम अगली वीडियो में देखेंगे, अलग-अलग तरीके की कैंडल्स आएंगी और कुछ सिमिलर कैंडल्स भी आपको देखने को मिलेंगी। उनको आइडेंटिफाई कर पाना ही बहुत बड़ा काम है। कैंडल अगर आपने आइडेंटिफाई कर ली, आप ट्रेड ले लोगे, कैंडल आइडेंटिफाई नहीं करी, आप ट्रेड तो ले लोगे लेकिन वो ट्रेड आपकी लॉस में जा सकती है।
ठीक है। सो यहाँ पे बेसिकली कॉन्सेप्ट ये आता है कि ये जो इनगल्फिंग कैंडल है, ये इसका काम क्या है, ये क्यों बनी है कैंडल। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला, ये प्रॉफिट बनाने वाली कैंडल है। अगर आप इस कैंडल को सही तरीके से आइडेंटिफाई कर लेते हो तो प्रॉफिट बना सकते हो। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये बुलिश मार्केट में और बीरिश मार्केट में दोनों तरह की मार्केट में अवेलेबल रहती है, लेकिन इसका साइज एक तरीके से डिफरेंट रहेगा। मतलब अगर आप इसको एक तरीके से देखो, ये बुलिश मार्केट है, ठीक है, ये बुलिश मार्केट है। अब इस बुलिश मार्केट में इसका आप साइज देखो, और बियरिश मार्केट, ये आपकी बियरिश मार्केट है। अब इस बियरिश मार्केट में इसका आप साइज देखो, तो यहाँ पे आपको एक जमीन आसमान का फर्क नजर आएगा। तो इस फर्क को ये, या आप ऐसे कह सकते हो, इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए मैंने ये वीडियो बना रहा हूं मैं, और इस वीडियो के माध्यम से आप यहाँ पर एक बहुत तगड़ी चीज़ सीखने वाले हो। कहने का मतलब यह है, आप अपने अंदर डिसाइड करो कि आप इनगल्फिंग जो कैंडल है इसको समझोगे, लेकिन आप अपने आप से प्रॉमिस करो कि आप बुलिश मार्केट में ट्रेड करोगे या आप बियरिश मार्केट में ट्रेड करोगे। अगर आप बियरिश मार्केट में ट्रेड करोगे तो आप इस पर ध्यान दो, अगर आप बुलिश मार्केट में ट्रेड करना चाहते हो तो आप इस पर ध्यान दो। समझ में आ गई बात? नहीं आई समझ में? क्योंकि जब कमेंट्स आते हैं लोगों के, जब लोग कमेंट्स करते हैं तो वो भूल जाते हैं। पिछली बार मैंने ड्रैगन फ्लाई बताया, दो तीन लोग कह रहे थे कि सर आपने ड्रैगन फ्लाई को ग्रेवस्टोन बोल दिया, ग्रेवस्टोन को ड्रैगन फ्लाई बोल दिया। ऐसा नहीं है, आप वीडियो को एक बार प्रीव्यू करके देखोगे आपको समझ में आएगा। मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ, इनगल्फिंग कैंडल को अगर आप समझ लेते हो प्रॉफिट बनाने से कोई नहीं रोक सकता। प्राइस एक्शन की सबसे बेहतरीन स्ट्रेटेजी के रूप में आप इसको यूज कर सकते हो। हर समय आपके साथ रहने वाली स्ट्रेटेजी यही है। आप इसको देखोगे कि किस तरीके से हम प्रॉफिट को बनाएंगे, लेकिन कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखो इसमें कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है। एक कैंडल है आपके पास इस तरीके की, ठीक है, ये कैंडल है और इस कैंडल के दोनों साइड में आपको छोटी छोटी विक दिखेगी, वो भी बराबर, ठीक है। ये आप देख रहे हो छोटी छोटी आपको यहाँ पर एक लाइन सी, हल्की सी लाइन आपको यहाँ पर साफ साफ दिख रही होगी, ठीक है। ये आपके पास एक कैंडल मिलती है आपको ये बुलिश मार्केट के अंदर। तो जब बुलिश मार्केट के अंदर ये कैंडल मिलेगी, आपको हमेशा ट्रेड किधर लेनी है, अपवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड लेनी है। लेकिन यहाँ पर एक और पैरामीटर है जो आपको चेकआउट करना है, यानी आप ऐसे समझ लीजिए पीछे वाली कैंडल पे यहाँ पे आपको ध्यान देना पड़ेगा। अगर पीछे कोई छोटी मोटी कैंडल बनी है लाइक दिस, मतलब मान के चलो अगर इस तरीके की कोई कैंडल बनी है, ठीक है, इस तरीके की कोई अगर भी एक छोटी सी भी कैंडल अगर रेड बनी है और उसके बाद यहाँ पर इनगल्फिंग कैंडल बनी हुई है, तब आप अगली वाली जो ट्रेड है वो अपवर्ड डायरेक्शन की तरफ ले सकते हो। ये एक छोटी सी स्ट्रेटजी है। तो चलिए थ्योरेटिकली तो मैंने आपको समझा दिया, जो लोग समझने वाले हैं वीडियो को एक बार नहीं, दो बार नहीं, दस बार देखो, वीडियो देखने का कोई भी पैसा नहीं है। इसके साथ ही अगर आप मेरे से मेरे साथ मेरा लाइव ग्रुप या प्रीमियम ग्रुप या VIP Group जो भी ज्वाइन करना चाहते हो उसका भी कोई पैसा नहीं है। अल्टीमेटली आपको यहाँ पर चीज़ें सीखनी पड़ेंगी, उसके लिए आपको अपनी थोड़ी सी एनर्जी लगानी पड़ेगी, दिमाग पे थोड़ा सा जोर देना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए अब समझ लेते हैं लाइव चार्ट पर किस तरीके से काम करने वाली है।
ओके, सो मैं इसको डिलीट करता हूँ, दोबारा से मैं चार्ट पे आ जाता हूँ। ये आप मेरा चार्ट दिख रहा होगा और आपकी जानकारी के लिए, क्योंकि देखो अब मैं बार बार इस इमेज पे लेके आऊँगा फिर आप कंफ्यूजन में आ जाओगे, तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैं एक कैंडल बना लेता हूँ इनगल्फिंग कैंडल के नाम से। तो उस कैंडल को आप बार बार देखो कि आप ट्रेड ले पाओगे। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में आपको बोला अपने ऑफिस में, अपने घर पे, अपने मोबाइल में, जहाँ कहीं भी, अपने पॉकेट में भी रख सकते हो और कुछ परचेज करने की ज़रूरत नहीं है। एक सिंपल जिस तरीके की मैं कैंडल बना रहा हूँ इस तरीके की कैंडल आप एक पेपर पे बना के उसका फोटो लेके अपने मोबाइल में भी रख लो तो भी चलेगा, ठीक है। सो मैं इसका सबसे पहले दोस्तों कलर चेंज करता हूँ, है ना, क्योंकि कलर से ही हम सही तरीके से सीख पाते हैं। ओके, ये आपकी एक कैंडल रहेगी जिसको हम बोलते हैं इनगल्फिंग कैंडल, ठीक है। मैं यहाँ पे नोट कर लेता हूँ क्योंकि फिर बाद में लोग भूल जाते हैं। ये बुलिश में बनेगी इनगल्फिंग इस तरीके की, और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ यहाँ पे बियरिश में, बियरिश में जो आपकी कैंडल बनेगी वो कुछ इस तरीके से बनेगी। ये आप देख रहे हो इस तरीके की कैंडल बनेगी, बहुत छोटी सी कैंडल बनेगी और इसके ऊपर जो विक रहेगी वो ऊपर रहेगी, नीचे बिल्कुल भी कुछ भी विक नहीं है, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। सो कहने का मतलब यह है कि अगर हमें कभी भी ट्रेड लेनी होगी, अगर हम कहीं पर भी ट्रेड लेते हैं गाइस, ठीक है, जहां कहीं भी जब आपका मन करे, जब आपका दिल करे तब आपको ट्रेड लेनी है। बुलिश में अगर आप ट्रेड लोगे तो इस तरीके से आपको कैंडल आइडेंटिफाई करनी पड़ेगी, बियरिश में अगर आप ट्रेड लेते हो तो ये कैंडल आपको आइडेंटिफाई करनी पड़ेगी, लेकिन पीछे वाली कैंडल पे ध्यान देने की जरूरत है। तो सबसे ईजीएस्ट इसका तरीका ये है, देखो अगर आप एक साथ दो ट्रेन को पकड़ना चाहोगे तो नहीं पकड़ पाओगे। मेरे बात से अगर एग्री करते हो तो मुझे बताना कमेंट सेक्शन के अंदर, मेरी बात से एग्री करते हो यस और नो। आप दो ट्रेन को एक साथ पकड़ सकते हो? नहीं पकड़ सकते। आप एक ट्रेन को पकड़ सकते हो, आप पूरे दिन प्लेटफॉर्म पे बैठे रहो, ट्रेन ट्रेन आएगी आप उसमें बैठ के चले जाओगे। इन द सेम वे आप यहाँ पे प्राइस एक्शन को समझने की कोशिश करो, आप यहाँ पर अपना फोकस रखो या तो बुलिश मार्केट में ट्रेड करने का या बियरिश मार्केट में ट्रेड करने का। तो चलिए मैं बियरिश मार्केट में यहाँ पे नहीं ट्रेड करूंगा, मैं आपको यहाँ पर बुलिश मार्केट के साथ कुछ ट्रेड्स लेके दिखाऊंगा। यहाँ पर आप जो भी ट्रेड लोगे वो आपकी ट्रेड प्रॉफिट के साथ क्लोज हो तो मानना, लॉस के साथ क्लोज हो तो मत मानना, ठीक है। हालांकि मैं कोई गारंटी ऐसी नहीं लूंगा क्योंकि यार भाई ये ट्रेडिंग है, एक दो ट्रेड एक दो रिजेक्शन छोटे मोटे कभी भी किसी भी तरीके के देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। सो उससे कोई बड़ी बात नहीं है। अगर एक दो ट्रेड इस तरीके की आपकी चली भी जाती है तो वहाँ पर एक नया कॉन्सेप्ट लागू होता है जिसको मनी मैनेजमेंट के नाम से बोलते हैं, ठीक है। वो आप वहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, बट मार्टिंगल यूज़ मत करना।
तो चलिए आपने यहाँ पर कैंडल को समझ लिया। अब हमें यहाँ पर ट्रेड को लेना है। तो ट्रेड लेने के लिए एक सिंपलेस्ट वे है, आप मार्केट को मत तलाशो, आप इंडिकेटर को मत तलाशो, आप यहाँ पे कैंडल को तलाशो कि कैंडल यहाँ पर जो इनगल्फिंग कैंडल है वो कहाँ है, ठीक है। तो ये कैंडल आपको तलाशनी पड़ेगी, ये कैंडल आपको खोजनी पड़ेगी। ये कैंडल जब भी जहाँ भी जिस भी कंडीशन में होगी, जिस भी असेट में होगी, आपको ट्रेड वहीं पे ले लेनी है। और हम अभी स्टार्टिंग में बियरिश मार्केट में ट्रेड करेंगे नहीं, हम बुलिश मार्केट में ट्रेड करेंगे। तो बुलिश मार्केट में आपको इस तरीके की कैंडल देखनी पड़ेगी। जहां पर भी इस तरीके की कैंडल मिले, इससे पहले एक छोटा सा आपको इस तरीके की एक और कैंडल दिखेगी, रेड कलर की कैंडल, वहां पर भी आप एक बार के लिए ट्रेड ले सकते हो, लेकिन मेन आपका फोकस रहना चाहिए इनगल्फिंग जो कैंडल है इस पर, ठीक है। तो मैं यहाँ पे तो कोई मुझे सिनेरियो दिख नहीं रहा, मैं कोई दूसरी एसेट यहाँ पे ट्राई करूँगा, ठीक है। कोई भी दूसरी एसेट जहाँ पर भी आपको इस तरीके का सिनेरियो मिले, देखो ये एक सिनेरियो मुझे मिल रहा है, ठीक है, एक सिनेरियो मुझे मिल रहा है, मैं एक ट्रेड यहाँ पे ले रहा हूँ। अब इसमें से बहुत ज़्यादा लोग पता है क्या कहेंगे कि सर इतनी बड़ी आपने कैंडल बनाई है, इतनी बड़ी कैंडल तो ये है नहीं। आपकी बात से मैं एग्री करता हूँ, प्राइस जब भी मार्केट में मूव करते हैं तो ऐसा तो है नहीं जीरो से सौ पे आ जाएगा प्राइस एक बार में। किसी चीज़ का आपने कभी देखा है कि पेट्रोल दस रुपये लीटर था, उसके बाद में फिर वो दो सौ रुपये लीटर हो गया? ऐसा नहीं होता है, वो धीरे धीरे बढ़ता है और धीरे धीरे घटता है। तो धीरे धीरे बढ़ेगा, धीरे धीरे घटेगा। कैंडल का साइज भी उतना ही छोटा बड़ा होगा, क्योंकि कैंडल जो होती है वो मोमेंटम के हिसाब से चलती है। कैंडल में हमेशा वॉल्यूम्स आते हैं, जब वॉल्यूम्स ज़्यादा आएंगे तो बड़ी कैंडल बनेगी, छोटा मूवमेंट आएगा तो छोटी कैंडल बनेगी, छोटा प्राइस का डिफरेंस आएगा छोटी कैंडल बनेगी, बड़े प्राइस का डिफरेंस आएगा बड़ी कैंडल दिखेगी, ठीक है। सो ज़्यादा बड़ी कैंडल ज़्यादा छोटी कैंडल इस पर ध्यान नहीं देना है, बस आपको ये देखना है कि इनगल्फिंग कैंडल प्रॉपरली है या नहीं। अगर है तो अच्छी बात है, नहीं है तो कोई बात नहीं, ठीक है। सो यहाँ पे इस ट्रेड की परफॉर्मेंस एक बार देखेंगे, रिजल्ट हम एक बार वेरीफाई करेंगे, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। सो यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाली ट्रेड हमारी सुपर विन प्रॉफिट के साथ में क्लोज हुई है। आप यहाँ पे देख सकते हो ये वाली ट्रेड हमारी सुपर विन प्रॉफिट के साथ में क्लोज हुई है। अब यहाँ पे मैं आपका जो मिथ है, लोगों का जो मिथ है, मैं उसको तोड़ देता हूँ। यहाँ पे इंडिकेटर्स बहुत अच्छे एक्यूरेसी देते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। जितने ज़्यादा इंडिकेटर्स लगाओगे उतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस आपको आएंगे, क्योंकि हर एक इंडिकेटर का एक अपना अपना महत्व होता है, उसकी एक अलग एक अलग जगह, एक अलग स्पेस के अंदर उसकी इंपॉर्टेंस होती है। सो यहाँ पे आपने देखा इनगल्फिंग हमने बुलिश मार्केट में ट्राई किया है तो प्रॉफिट बना लिया। अगर ये सेम फॉर्मूला अगर आप बियरिश मार्केट में भी ट्राई करोगे तो वहां पर भी ट्रेड आप ले सकते हो, वहां पर भी प्रॉफिट आप बना सकते हो। तो मैं यहाँ पर अगर कहीं मुझे दिखेगी, अगर दोनों में से कोई भी सिनेरियो दिखेगा तो मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा। देखो यहाँ पर अब आप देख सकते हो ये एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है इनगल्फिंग कैंडल का, ये इनगल्फिंग कैंडल है। और इसके बाद अगर आप देखोगे यहाँ पर, तो यहाँ पर एक छोटा सा रेड कैंडल बनी है। अब इस कैंडल, इसको कहते क्या है ये याद रखवाना बहुत मुश्किल है, कभी-कभी तो मैं भी भूल जाता हूँ, मैं आपको सही बात बताऊँ तो। इसलिए मैंने आपको बोला आपको इतनी ज़्यादा कैंडल्स हैं, इन सारी कैंडल्स को दिमाग पर रख पाना बहुत मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन के बराबर है, क्योंकि सिमिलर कैंडल्स हैं, ठीक है। एक एक कैंडल का कलर बिल्कुल सेम रहेगा, साइज बिल्कुल सेम रहेगा, किसी का विक छोटा है, किसी का बड़ा है, और कभी-कभी खुद में कैंडल अपने आप में छोटी होती है, बड़ी होती है, विक छोटी होती है, बड़ी होती है, बट कंफ्यूजिंग है अल्टीमेटली। सो यहाँ पे आपको ज़्यादा कुछ फोकस करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक से दो कैंडल, एक से दो मेरी जो प्राइस एक्शन की वीडियोज़ हैं, इन सारी की सारी वीडियोज़ को आप देख मारो। यहाँ पर मैंने प्रॉपरली एक सीरीज़ शुरू करी हुई है, अगर आप इस सीरीज़ पे ध्यान देते हो तो मैं बहुत एक से एक अच्छे से अच्छा कंटेंट लेके आ रहा हूँ आप सभी लोगों के लिए। तो अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना। दूसरी बात, यहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग, जब मैंने यहाँ पे आपको बताया ना कि ये इनगल्फिंग कैंडल बन रही है, तो बहुत ज़्यादा लोग कह रहे होंगे कि भाई ट्रेड क्यों नहीं लेके दिखाई। मैं आपको बता दूं, अगर हम यहाँ पर ट्रेड लेते और अभी आप देख रहे हो जो कैंडल है कहाँ चल रही है, ये आप देख रहे हो, तो वो ट्रेड भी हमारी सुपर विन प्रॉफिट के साथ में ही क्लोज होती। चीज़ों को समझने की कोशिश करो, एक्सक्यूज़ देना बंद करो, ठीक है। बहुत ज़्यादा लोग एक्सक्यूज़ देते हैं, सर मार्केट में लॉस हो गया, या मार्केट में चीज़ें समझ में नहीं आ रही, सर मार्टिंगल यूज़ करें नहीं करें, एम एम टी पी क्या है। भाई देखो, थोड़ा बहुत तो कॉमन सेंस लगाओगे ही ना अपना, ऐसा तो है नहीं हंड्रेड परसेंट मेरे ऊपर डिपेंडेंट हो जाओगे। मैं कोई आपसे वो तो चार्ज तो कर नहीं रहा हूँ अपने कोर्स का, या फिर अपने जो मैं आपको सेशन दे रहा हूँ उसका, या फिर मैं सिखा रहा हूँ उसका, ठीक है। अल्टीमेटली मेरा काम है बताना, आपका काम है उसको इंप्लीमेंट करना। सो, अभी आप देख रहे हो मार्केट किस तरीके से चल रहा है। अगर हम यहाँ पर जितनी भी ट्रेड लेते, ये सारी की सारी ट्रेड हमारी कहाँ जाती, आपको समझ में आ जाना चाहिए। और अगेन मैं आपको फिर से बता दूं, यहाँ पर अब ये इनगल्फिंग कैंडल नहीं है, ठीक है, क्योंकि एक कंफ्यूजन है लोगों के दिमाग में जो बैठा हुआ है शुरू से। हमारी एक ह्यूमन टेंडेंसी है कि हमारे अंदर से डाउट बहुत क्लियर आते हैं। मतलब जैसे अगर मान के चलो, जैसे मैंने एक आपको रेलगाड़ी का एक एक ट्रेन का मैंने आपको एग्जांपल दिया, स्टेशन पे आप बैठे हो, आपकी ट्रेन अगर फोर ओ क्लॉक है तो आपके माइंड में एक बार तो ये जरूर हिट करेगा कि यार ट्रेन कहीं ऐसा तो निकल गई हो, भले ही आप टाइम पे पहुंचे हो, टाइम से दस मिनट पहले पहुंचे हो, क्योंकि एक ह्यूमन टेंडेंसी है, उसको थोड़ा सा कंट्रोल कर पाना वही एक साइकोलॉजी का पार्ट बन जाता है। अगर आप उस पर उस पर कंट्रोल कर लेते हो तो डेफिनेटली गाइस आप बहुत अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो। ट्रेडिंग में साइकोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात को आप मानो। मैं इसके ऊपर भी एक नई स्ट्रेटेजी लेके आऊँगा, तो पहले प्राइस एक्शन की जितनी भी ये स्ट्रेटेजीज आने वाली हैं और भी उनको एक एक करके फिनिश कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम दो तीन वीडियो में साइकोलॉजी पे भी लेके आऊँगा कि किस तरीके से कंट्रोल करें, और आगे फिर मैं स्टॉप लॉस और ये सब चीज़ें भी लेके आने वाला हूँ बैक टू बैक। तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना।
बेल आइकन को प्रेस कर लो सो that कि अपकमिंग वीडियो के नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक टाइमली पहुंच जाएं। तो चलिए ये ये मेरे से गलती से डिलीट हो गया, मैं इसको इरेज करता हूँ। मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या बोला, आपको मैंने अभी बोला था कि ये वाली जो कैंडल है ये इनगल्फिंग कैंडल नहीं है। अब मैंने ये क्यों बोला, क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला इनगल्फिंग कैंडल की जो दोनों विक हैं, कैंडल कैंडल की जैसे ये बॉडी है, बॉडी के ऊपर वाली विक और नीचे वाली विक ये बिल्कुल बराबर होनी चाहिए। अब बराबर के लिए कोई ऐसा तो है नहीं आप यहाँ पे इंची टेप लेकिन आपने बैठे हो, लेकिन एक बार अगर आप कैंडल को देख लोगे तो आपके समझ में आ जाएगा कि हाँ दोनों बराबर हैं या नहीं है। तो उदाहरण के लिए अगर मैं आपको यहाँ पर एक तरीके से बताऊँ भी तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो नीचे वाली विक है वो यहाँ पे ख़त्म हो रही है और बड़ी वाली विक, ऊपर वाली जो विक है वो यहाँ पे खत्म हो रही है। तो ऑलमोस्ट ऊपर वाली जो विक है नीचे वाली विक की जस्ट डबल है। समझ में आ रहा होगा आपको यहाँ पर, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल था, एक रियल एग्जाम्पल है। अगर आप Price Action को सीखना चाहते हो तो आप बाकी की चीज़ें छोड़ दो, आप सिर्फ और सिर्फ कैंडल पे ध्यान देना शुरू करो। कैंडल स्टिक्स के इतने सारे पैटर्न्स हैं, कोई भी एक कैंडल का एनालिसिस करो, उसी पे काम करना शुरू कर दो, डेफिनेटली आप बहुत अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो, ठीक है। तो चलिए कुछ और यहाँ पर हम ट्राई करते हैं, एक ट्रेड में और यहाँ पे लेके दिखाऊंगा। ओके, सो देखो ये C A D C H F J P Y है, C H F J P Y O T C. अब यहाँ पर इस वाली कैंडल को भी हम इनगल्फिंग कैंडल नहीं बोल सकते क्योंकि नीचे की विक बड़ी है, ऊपर की विक छोटी है। और जब भी आपने इस तरीके का कहीं पर भी आपने सस्पिशियस अपने माइंड में कोई चीज़ क्रिएट करी, समझ लो वहीं पे आपका लॉस होने वाला है। ये क्लियर कट मैं आपको क्रिस्टल क्लियर बता रहा हूँ। अगर आपने छोटा मोटा भी डाउट रखा तो वहीं पे आपका लॉस होगा पक्का। आपको यहाँ पर डाउट रखना ही नहीं है, डाउट रखा काम खत्म। ये आप देख रहे हो, अगर आप में से बहुत सारे लोग इसको भी इनगल्फिंग समझेंगे तो देख लिया आपने, मार्केट नीचे आ गया, ट्रेड ली होती ट्रेड लॉस जाती, ठीक है। सो और आपकी जानकारी के लिए एक बात और बता दूं, मैं यहाँ पे कोई दूसरा इंडिकेटर नहीं यूज़ कर रहा हूँ और मैं अगर मल्टीपल स्क्रीन यूज़ भी कर रहा हूँ तो वहाँ पर भी मैंने कोई भी यहाँ पर इंडिकेटर नहीं लगाया हुआ है। सारी चीज़ें सिनेरियो के साथ बाई एग्जाम्पल लाइव मैं आपको ट्रेड करके दिखा रहा हूँ अपने अकाउंट के अंदर, ठीक है। सो फिलहाल दूसरा कोई असेट देखते हैं। मेरे को अगर चाहे तो बुलिश मार्केट में मिले या बीरिश मार्केट में मिले, जहाँ पे भी मिलेगा मैं ट्रेड ले लूँगा, बट मैं वेट कर रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ कैंडल का, ठीक है। अब इसके अंदर एक और क्वेश्चन आप सभी लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि जितनी भी ये कैंडल हैं, इनगल्फिंग कैंडल के दो टाइप्स होते हैं, मैंने आपको बता दिया। बीरिश में इस तरीके की कैंडल बनेगी, बुलिश में इस तरीके की कैंडल बनेगी, लेकिन इनका जो कलर है वो कैसा रहेगा वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। अपने दिमाग में डाउट रख के मत जाना, अगर वीआईपी ट्रेडिंग पे आ गए हो तो VIP as a pro trader बनना है तो डाउट क्लियर कर दो। कोई डाउट रह गया है कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हो। ये आप देखो बुलिश इनगल्फिंग है, ये बियरिश इनगल्फिंग है और ये ऑथराइज्ड कैंडल्स का पैटर्न है। ऐसा नहीं है कि मैं अपने फाइट से पास से आपको बना के दे दूंगा, दिस इज ऑथराइज्ड, ठीक है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों ही कैंडल जो भी बनेंगी वो कैंडल आपकी किस तरीके की बनेंगी आप खुद यहाँ पे देख सकते हो। सो मैं फिर से एक ट्रेड यहाँ पे लूँगा।
अगेन आप देख सकते हो पिछली वाली जो कैंडल है वो एक तरीके से आप कह सकते हो इनगल्फिंग कैंडल है, but I am not sure क्योंकि नीचे वाली विक थोड़ी सी बड़ी है, इसलिए वेट करना ट्रेडिंग के अंदर, ट्रेडिंग अगर कर रहे हो तो टाइम लेके ट्रेड करना, वेट रख करके ट्रेड करना वो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। हालांकि देखो ये वाली कैंडल भी एक तरीके से इनगल्फिंग कैंडल लग रही है, बट ऊपर वाली विक थोड़ी सी बड़ी है, नीचे वाली थोड़ी सी छोटी है, ठीक है। लेकिन फिर भी यहाँ पर आप चाहो तो ट्रेड ले सकते हो। उसके पीछे लॉजिक एक है कि एक तो ट्रेंड स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। देखिए जब भी कोई भी आप चीज़ों को इंप्लीमेंट करते हो अपने अकाउंट के अंदर, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनको एनालाइज करना पड़ता है। आप यहाँ पे ट्रेंड भी देख सकते हो, आप यहाँ पे अगर मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करता हूँ तो यहाँ पर एक सपोर्ट लेवल भी देख सकते हो। अगर ऊपर की डायरेक्शन में आप रेजिस्टेंस लेवल देखोगे तो वो यहाँ पे कहीं बनेगा। तो यहाँ पे बहुत सारे सिनेरियोज हिट हो रहे हैं, मतलब ट्रेंड भी अप है पहला नंबर, दूसरा नंबर सपोर्ट भी बहुत नीचे बना है, तीसरा नंबर रेजिस्टेंस भी बहुत ऊपर है। तो अगर आप इसको एज ए इनगल्फिंग कैंडल भी मान भी लेते हो, ठीक है, मैं मान के चलता हूँ, मैं एक इनगल्फिंग कैंडल्स को मान भी लेता हूँ, अगर और मान के ऐसे चलो आपकी इनगल्फिंग कैंडल ये है नहीं, आप ऐसे मान लो कि यहाँ पर इनगल्फिंग कैंडल ये वाली है नहीं, लेकिन बनी है। आप अगर प्रॉपरली देखोगे तो देखो ये कैंडल बनी है जो प्रॉपर इनगल्फिंग कैंडल है, और यहाँ पर ये कैंडल हमें इंडिकेट करती है कि आप यहाँ से बुलिश मार्केट में ट्रेड ले सकते हो। गाइस देखो जितने भी ट्रेडर्स हैं, जितने भी ट्रेडर्स हैं, जितने भी प्रो ट्रेडर्स हैं, उनके अंदर एक फ़र्क है। ट्रेडर और एक प्रो ट्रेडर में फ़र्क ये होता है, जो ट्रेडर होता है वो ट्रेंड, बाकी की चीज़ जो छोटी छोटी चीज़ें जो आपको विजुलाइज होती हैं, जिनको आप इमेज के माध्यम से देख सकते हो, उस पर फोकस करते हैं और वही चीज़ जल्दी अट्रैक्ट करती है लोगों को। मान के चलो मैं आपको बोल रहा हूँ कि भाई ये इनगल्फिंग कैंडल है और इस तरीके से काम करती है, तो आप यहाँ पे ट्रेड ले लोगे क्योंकि आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं। लेकिन अल्टीमेटली जो Price Action है वो समझना बहुत ज़रूरी है। तो उसको समझने के लिए आप दो से तीन वीडियो अगर मेरी देखोगे Price Action की पिछली वाली, तो आपको समझ में आएगा। फिलहाल ये वाली जो कैंडल, ये वाली जो ट्रेड हमने ली है, आप देख सकते हो यहाँ पे जो सिनेरियो है, सिनेरियो अगर फिट नहीं बैठता है तो आपको ट्रेड करने का कोई राइट नहीं है, आप वहाँ पे ट्रेड मत लो। सो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे कुछ मल्टीपल ट्रेड्स ले रहा हूँ। मल्टीपल ट्रेड्स लेने का मेरा सिर्फ और सिर्फ मोटिव ये है कि आपके पास, अगेन मैं आपको स्टार्टिंग में भी मैंने आपको बोला, एक से दो रिजेक्शंस आपको देखने को मिल सकते हैं। देखो ये ट्रेडिंग है, ट्रेडिंग में कब N number of buyers, N number of sellers entry कर देंगे और वहां से एग्जिट करके निकल जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। और उसी पर्टिकुलर टाइम फ्रेम के अंदर मार्केट क्या करती है, वॉलेटाइल होती है, जिसको हम लोग फ्लक्चुएशन भी बोलते हैं या रिजेक्शन भी बोल सकते हैं। वही हमारे हुआ, हमने पिछली वाली कैंडल पे ट्रेड ली, वो ट्रेड हमारी लॉस हो गई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन मैंने मनी मैनेजमेंट किया, अब आगे से और मैंने ट्रेड लगा दी, सारी की सारी ट्रेड आप देख रहे हो किस डायरेक्शन में जाएंगी और इन ट्रेड्स को कोई भी नहीं रोक सकता प्रॉफिट होने से, ठीक है। सो यहाँ पे देखेंगे अभी लगभग 20 सेकंड्स बची हुई हैं। I am sure कि अगर 50 डॉलर मैंने कमाया है तो आप देख सकते हो मैंने 6 ट्रेड यहाँ पे ली हैं बैक टू बैक, सारी की सारी ट्रेड्स मेरी अपवर्ड डायरेक्शन की तरफ है। तो कॉन्सेप्ट मुझे लग रहा है आप सभी लोगों को क्लियर हो चुका होगा। अगर फिर भी नहीं रहे, कोई क्वेश्चन रह गया है, कोई डाउट रह गया है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो।
आपने देखा यहाँ पे सारी के सारे ट्रेड्स हमने ले लिए हैं। इसी तरीके से इसी तरीके से गाइज आप क्या कर सकते हो, मैं इनको पहले इरेज कर देता हूँ। इसी तरीके से जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया कि आप इनगल्फिंग बुलिश में ट्रेड ले, लेना चाहते हो या बीरिश में लेना चाहते हो, सबसे पहले तो ये डिसाइड करो। ये डिसाइड करने के साथ साथ आपको अगर ऐसे समझ में आता है कि अच्छा मैं इस तरीके की कैंडल्स को आइडेंटिफाई कर लेता हूँ और मैं तब ट्रेड ले लूँगा, वो बेहतर है। वही चुनो जो आपको बेहतर लगता है, मेरे कहने से काम मत करो। आप मेरे कहने से सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेटजी सीखो, बाकी करो वही जो दिल आपका करता है, ठीक है। सो बुलिश मार्केट में आपने देख लिया, इसी तरीके से आप बीरिश मार्केट में भी ट्रेड ले सकते हो। बीरिश मार्केट में इस तरीके की कैंडल कहीं पर भी आपको दिखती है, आप उस टाइम पे डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड ले सकते हो, लेकिन वहां पर आपको क्या देखना पड़ेगा, वहां पर आपको एक रेजिस्टेंस लेवल देखना पड़ेगा। रेजिस्टेंस लेवल आप देखोगे, उसको वेरीफाई करोगे और उसके बाद में आप डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड ले लोगे, वो ट्रेड आपकी सुपर विन प्रॉफिट के साथ में क्लोज होगी। तो यहाँ पर आपने देख लिया कि किस तरीके से ये जो हमारी स्ट्रेटजी है प्राइस एक्शन की जो अगली सीरीज है ये किस तरीके से काम करती है। आपने यहाँ पे देख लिया अगली वाली जो कैंडल है इनगल्फिंग कैंडल कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और हर एक कैंडल के अंदर ही हमें छुपा हुआ होता है हमारा अगला सिग्नल। सिग्नल आप समझ रहे हो, जो सिग्नल मैं आपको देता हूँ या बाकी कहीं पर भी आप सिग्नल को लेते हो, कैंडल के अंदर ही सिग्नल छुपा हुआ होता है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि मुझे थोड़ी बहुत नॉलेज है तो मैं आप सभी लोगों के सामने यहाँ पे आके बता देता हूँ। आप सभी लोग थोड़ा सा नए नए जुड़े हो या फिर आपको अगर आता भी है, आप लोग कोशिश नहीं करते इसलिए आप नहीं कर पाते। बाकी मैं डेफिनेटली आपको कह रहा हूँ, आप हमेशा चीज़ों पे कंट्रोल करना सीखो और हाई थोड़ा क्वालिटी पे फोकस करो, क्वांटिटी पे फोकस मत करो। जैसे आपको अगर ट्रेड लेनी है तो आप दो दिन की दो ट्रेड लो, मनी मैनेजमेंट के साथ में ट्रेड लो, और मनी मैनेजमेंट के साथ में अगर आप ट्रेड लोगे तो आपकी एक्यूरेसी बढ़ेगी। आप देख सकते हो मॉर्निंग में आज ओटीसी मार्केट था, हमने सिर्फ दो ट्रेड लिए हैं, दोनों ही ट्रेड में हमने प्रॉफिट को बुक किया है, तो एक्यूरेसी भी हमारी बढ़ गई, हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट देख सकते हो। उसके साथ साथ लॉस का यहाँ पर चांसेस खत्म हो जाता है, मतलब यह है लॉस होने का कोई चांस ही नहीं है, हम लॉस को चांस दें क्यों, ठीक है। सो ये बेसिकली गाइस ग्रुप है जहाँ पर मैं अक्सर इसी तरीके का कंटेंट, इसी तरीके की इंफॉर्मेशन यहाँ पर हम पब्लिक में जो सेशन है उसको अटेंड करते हैं, और यहाँ पर बहुत एक से एक पावरफुल मैं आप सभी लोगों के लिए, आप सभी लोगों का जितना भी अच्छे से अच्छा कंटेंट होता है मैं क्रिएट करने की कोशिश करता हूँ, आप सभी लोगों को गाइड करने की कोशिश करता हूँ। तो इस ग्रुप में बिल्कुल जुड़ जाना, अभी के अभी इस ग्रुप में जुड़ना बहुत ज़रूरी है। आप सभी लोगों को जैसे गिव अवे है या कोई आ, कुछ भी आपको करना है तो आप इस ग्रुप में कर सकते हो, क्योंकि बहुत अच्छा है यहाँ पर, बहुत अच्छा आपको रिजल्ट्स मिल जाएंगे अगर आप quotex global ग्रुप में जुड़ जाते हो तो। इसके साथ ही अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना। अगली स्ट्रेटेजी कब आ जाएगी आपको पता भी नहीं चलेगा और आप मार्केट में पिछड़ जाओगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। और अगर कोई भी एक डाउट रह गया है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं आपके डाउट का बिल्कुल एक क्रिस्टल क्लियर आंसर दूंगा जिससे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। सो गाइज ये एक छोटी सी वीडियो थी आप सभी लोगों के लिए। I hope आप सभी लोगों ने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। प्रीमियम जो हमारा ग्रुप है वो थोड़ा सा उसके टर्म्स एंड कंडीशन है, तो अगर आप इस ग्रुप में जुड़ोगे तो इसका जो पिंड मैसेज है यहाँ पे आप जाके देख लेना कि किस तरीके से आप यहाँ पे ज्वाइन हो सकते हो, ज्वाइन होने के क्या रूल्स हैं, कंपाउंडिंग सीरीज़ के क्या रूल्स हैं, रिस्की रूल्स क्या हैं, एफ ए क्यूज़ क्या हैं, ज्वाइन जो गिव अवे है उसके क्या रूल्स हैं, सारे के सारे रूल्स यहाँ पे मिल जाएंगे। अगर आपको कहीं पर भी प्रीमियम ग्रुप में, वीआईपी ग्रुप में या कंपाउंडिंग में, सीरीज़ में कहीं पर भी आपको एंट्री लेनी है तो इन ग्रुप्स, जो भी ग्रुप्स में ये जो मैंने आपको पिंड करके रखे हैं, ये इसलिए करके रखे हैं सो that कि आपके सारे के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं, ठीक है, किस तरीके से ट्रेड करना है, किस तरीके से नहीं करना है। बाकी रजिस्ट्रेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से रजिस्टर करके trader id मुझे भेजना, मैं आपको प्रीमियम ग्रुप में इसका एक्सेस दे दूंगा। दोस्तों हज़ारों से ज़्यादा की संख्या में लोग मेरे साथ ट्रेड कर सकते हैं, तो मान के चलिए एक, दो, दस, पाँच सौ, दो सौ लोग, ऐसे समझ लो कि सौ, दो सौ लोग गलत हो सकते हैं, बट हज़ार से ज़्यादा लोग गलत नहीं हो सकते। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं एक नई वीडियो में नई प्राइस एक्शन की स्ट्रेटेजी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।